Hello students, I am Gurvinder Kaur. Welcome to Abhimanyu IAS. I am senior faculty of Abhimanyu IAS. और आज ये हमारा सेशन फाइव है फॉर द पीपीएससी जो हमारी प्रीवियस ईयर डिस्कशन चल रही है 2013 एग्जाम की पेपर की, जो भी हमारा प्रीवियस ईयर हुआ था। तो उसमें बहुत ही अच्छा रिस्पांस आया स्टूडेंट्स का और स्टूडेंट्स इवन बहुत सही, बहुत लाइक भी कर रहे हैं और सबके सबको बहुत सही सीरीज़ लग रही है। रीज़न is being कि uh, बहुत यूज़फुल है ये एग्ज़ाम के लिए, राइट। किसी भी एग्ज़ाम को अगर you know अगर उसके चक्रव्यूह को तोड़ना हो या उसको समझना हो तो दो तीन चीज़ें ही हैं हमारे पास कुल मिला के। पहला उसका पी वाई क्यू है, सेकंड उसका सिलेबस है और थर्ड वन उसकी स्ट्रेटजी है, राइट। तो ये तीन ही मेन मेथड है जिससे हम किसी भी एग्ज़ाम को जान सकते हैं या फिर you know उसके बारे में थोड़ा you know उसको थोड़ा इलेबोरेट करके हम समझ सकते हैं, राइट। तो लेट्स स्टार्ट, राइट। स्टार्ट करते हैं हम यहाँ पे। हमारा थर्टी सिक्स नंबर तक क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिया था और आज क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, बट उसमें मिसप्रिंट था जो हमारा पहले वाला you know last time हमने देखा भी था थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, उसमें मिसप्रिंट था, राइट। वो सही से प्रिंट नहीं है उसके अंदर, क्योंकि जो पीडीएफ डाउनलोड करते हैं हम, राइट, उसमें कई बार वो क्वेश्चन जो है वो मिस हो जाते हैं। दैट्स वाई मैंने यहाँ पे रिटर्न फॉर्म में उसको लिख लिया यहाँ पे, ठीक है। सो आप मेरे साथ कोऑपरेट करना, ठीक है। uh, आपको शायद में भी थोड़ा समझ ना आए, बट हाँ कोई बात नहीं, आप थोड़ा समझिए और उसके बाद उसको अटेम्प्ट करना, ठीक है। तो क्वेश्चन रीड करते हैं स्टूडेंट हम यहाँ पे थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या बोलते हैं, which of the following languages is not mentioned, क्या कह रहे हैं, is not mentioned in the eighth schedule of the constitution. कह रहे हैं एट्थ शेड्यूल के अंदर of the constitution of India कौन सी लैंग्वेज मेंशन नहीं है। सी here students, हमारी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर sixteen I think fifteen sixteen languages ऐसी हमारी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर दी हुई हैं जिनको you know constitution के अंदर अंदर मेंशन किया गया है एज द you know जिसको हम यूज कर सकते हैं, ठीक है, अपनी कम्युनिकेशन के पर्पस के लिए या रिटर्न फॉर्म के अंदर, ठीक है। फॉर एग्जांपल मान लो पार्लियामेंट के अंदर आप स्पीच दे रहे हो, ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि आप अपनी लोकल लैंग्वेज यूज़ करो। लोकल इन द सेंस कि जैसे हरियाणवी एक लोकल लैंग्वेज है, बिहार की भोजपुरी एक लोकल लैंग्वेज है, राइट। तो वो वाली लैंग्वेज नहीं, मतलब वो वो ऐसे होता है कि उनका कोई रिटर्न फॉर्म नहीं होता उस लैंग्वेज का। एक्चुअली वो लोग सिर्फ कम्युनिकेशन पर्पज़ के लिए करते हैं लोकली। लैंग्वेज का मतलब स्टूडेंट ये होता है कि जिसकी कोई स्क्रिप्ट हो, राइट, जिस स्क्रिप्ट का मतलब समझते हो कि उसकी कोई ग्रामर होनी चाहिए, जैसे हमारी देखो इंग्लिश की ग्रामर है, हिंदी की ग्रामर है, पंजाबी की ग्रामर है, राइट, वो रिटर्न फॉर्म में होनी चाहिए, ठीक है, एक ऑथेंटिक सोर्स होना चाहिए। सेकंड थर्ड थिंग कि वो बोली भी जानी चाहिए, राइट। तो ऐसी बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं हमारे इंडिया के अंदर जिसको कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन किया गया है। उसके अंदर से कौन-कौन सी मेंशन है, मैथिली लैंग्वेज जो है वो बिल्कुल नो डाउट मेंशन है उसके अंदर, नेपाली भी है, भोजपुरी जो है as we already, as I already told you, right, Bhojpuri जो लैंग्वेज है वो एक लैंग्वेज नहीं है, वो एक लोकल बोली बोल सकते हैं हम उसको, है ना, उसको बोली बोलते हैं कि हाँ जी लोकली कुछ ऐसी भाषा जो आप बोल रहे हो, ठीक है, फॉर कम्युनिकेशन पर्पज ओनली, ठीक है। And Santhali, Santhali is also a language, ठीक है। So option C is the correct option, ठीक है, वो नहीं है मेंशन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भोजपुरी, क्योंकि भोजपुरी एक लोकल लैंग्वेज है, ठीक है। Okay okay, let's move further, ठीक है। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखते हैं हम, थोड़ा पढ़िए आप इसको, है ना, उसके बाद ही हम क्या कर सकते हैं, इसको आगे फॉरवर्ड करेंगे। पहले पढ़ते हैं क्वेश्चन, क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा लेंदी है, ठीक है, तो वो रिटर्न फॉर्म में है तो उतना ऐसा सच you know बहुत ज़्यादा ऐसे वर्ड टू वर्ड नहीं लिखा जाता, बट पढ़ लेते हैं इसको आराम से। क्या है, which of the following statements is not correct. पहले तो जब भी स्टेटमेंट नॉट करेक्ट आता है ना, तो यहाँ करेक्ट आता है, पहले उसको मार्क करके रख लिया करो कि भाई नॉट करेक्ट पूछा है तो पहले इसको ऐसे मार्क करके रख लो, ठीक है। फिर क्या कह रहे हैं, कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है, तो पहली स्टेटमेंट देखिए, कहता the chairman of the joint public service. Public service जैसे पीपीएससी क्या एक पब्लिक सर्विस है, पंजाब पब्लिक सर्विस, राइट, क्या कंडक्ट करती है वो, एग्जाम कंडक्ट करती है। जैसे हमारी यूपीएससी है वो यूनियन के लिए, मतलब पूरे all over India central level की जॉब है वो। पीपीएससी मतलब कि हमारी स्टेट लेवल की। जॉइंट पब्लिक सर्विस कई बार क्या होता है कि दो स्टेट आपस में मिलके क्या करते हैं, एक ही पब्लिक सर्विस एक ही एग्जाम कंडक्ट करवाते हैं, ठीक है। जो भी जैसे मान लो आप हरियाणा और पंजाब मिलकर दोनों ही पीपीएससी कंडक्ट करवाए, ठीक है, कि भाई दोनों एग्जाम एक ही जगह पे होंगे, ठीक है, एक ही एक ही जो हमारा एडमिनिस्ट्रेशन है वो एग्जाम को कंडक्ट करवाएगा, ठीक है, और दोनों की जो स्टूडेंट्स हैं, दोनों के स्टूडेंट्स हैं वो एक ही साथ पेपर देंगे, ठीक है, इकट्ठी वैकेंसीज निकाली जाएंगी, आधी सीट वहाँ फिल होंगी, कुछ सीट्स मतलब अकॉर्डिंग टू रेशो जो भी उन्होंने रेशो सेट किया उस हिसाब से वहाँ पे पर्सन्स की सिलेक्शंस हो जाएंगी, ठीक है। तो जॉइंट पब्लिक सर्विस की यहाँ पे बात हो रही है। कहता था chairman of joint public service is appointed by president, कहता उसको अपॉइंट कौन करता है, प्रेसिडेंट करता है। ऑब्वियसली जो यूपीएससी है उसके चेयरमैन को भी कौन अपॉइंट करता है, प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करता है, ठीक है, तो प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट, बी स्टेटमेंट क्या बोलता है, यहाँ पे ध्यान से देखो, कहता है a member of a joint public service for a term of six years.
कितने टर्म है यहाँ पे? सिक्स ईयर। कहता है छह साल के लिए रहता है from the date on which he enters his office. जब वो अपने ऑफिस में एंटर करता है तो वो छह साल के लिए रहता है। और until he attain the age of sixty five years whichever is earlier, जो भी पहले होगा उस हिसाब से वो हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो फिर कहता है सी स्टेटमेंट क्या है, as nearly as may be one half of the members of every services commission shall be the person who at appoint appointment have held office for at least 10 years India और under the government of state. कहता वो भी मेंबर बन सकते हैं उसके हाफ से ज्यादा जो कभी ना कभी सेंटर गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के अंदर अंडर उन्होंने काम किया हो, कितना पाँच साल या फिर मतलब दस साल के लिए उन्होंने स्टेट की किसी ऑफिस को संभाला हो। फिर कह रहे हैं डी स्टेटमेंट देखिए आप यहाँ पे, डी स्टेटमेंट में ध्यान से देखना, कह रहा है a member of a joint public service commission may be by writing under his hand और address to the president resign his office. अगर किसी जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन को अगर उसको रिजाइन करना हो, सर्विस पर्सन को रिजाइन करना हो मान लो उस चेयरमैन को, तो वो किसको देगा? प्रेसिडेंट को अपना रेजिग्नेशन लेटर देता है, ठीक है। तो कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है स्टूडेंट, इस पे ध्यान दो आप। तो कौन सी नहीं है? C statement is not the correct statement. क्यों? क्योंकि ऐसा नहीं है कि कोई भी उसके अंदर जाके मेंबर बन जाएगा, ठीक है, कोई भी उसका जाके चेयरमैन बन जाएगा, नहीं, ठीक है, ऐसा नहीं हो सकता कि कोई भी you know कोई भी सेंटर गवर्नमेंट का कोई एम्प्लॉय है या फिर स्टेट गवर्नमेंट का एम्प्लॉय है वो जाके वहाँ पे half one of the half member जो है वो उसके सेलेक्ट हो जाएंगे, नहीं, ऐसा नहीं होता, कभी भी नहीं होता। So that's why C statement is not the correct statement. तो ये हमारी सी जो है वो गलत हो जाती है, बाकी सारी स्टेटमेंट सही है, उसको प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करता है, रेजिग्नेशन लेटर भी प्रेसिडेंट को ही देता है, ठीक है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके, ठीक है। तो लेट्स मूव फर्दर। हाँ जी, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे आ जाते हैं स्टूडेंट्स अब हम। ओ, तो ठीक है स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखिए आप यहाँ पे। हाँ जी, क्या बोल रहे हैं, which of the following, thirty nine question number सही है अब हमारा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखो क्या कहता है, which of the following comprises the electoral college of the vice president of India. कहता है वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का जो इलेक्टोरल कॉलेज होता है, समझ रहे हो, जो जो उसको सेलेक्ट करते हैं, अपॉइंट कर, मतलब वहां पे जब इलेक्शंस होते हैं वाइस प्रेसिडेंट के, उस इलेक्टोरल कॉलेज के अंदर कौन कौन से बंदे प्रेजेंट होते हैं वहां पे, ठीक है। जैसे प्रेसिडेंट के जब इलेक्शंस होते हैं, एंड you know that कि पूरे ऑल ओवर इंडिया से जो एम एल एज होते हैं हर एक स्टेट के, वो उसमें पार्टिसिपेशन करते हैं। तो कैसा वाइस प्रेसिडेंट में भी होता है? नहीं, ऐसा वाइस प्रेसिडेंट में नहीं होता। सी वाइस प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट के इलेक्शंस जो हैं वो इंडिया के अंदर as per constitution indirectly elections होते हैं, मतलब डायरेक्टली कभी भी लोग मतलब you know people India के पीपल जो हैं वो उसको चूज नहीं करते हैं। सेम प्राइम मिनिस्टर को जो भी हमारे you know MPs होते हैं जो पार्लियामेंट में जाके बैठते हैं उसको directly you know Indian peoples ही उसको चूज करते हैं, बट प्रेसिडेंट नहीं करता। प्रेसिडेंट जो है वो जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, जिसको हमने स्टेट की एमएलए के एमएलए के उसके उसमें भेजा हुआ है, स्टेट की लेजिस्लेचर के अंदर भेजा है, वो आगे प्रेसिडेंट को चूज करते हैं, ठीक है। तो ये एक टाइप के इनडायरेक्टली इलेक्शंस होते हैं, ठीक है। इसमें इंडियन पीपल डायरेक्टली क्या नहीं करते, पार्टिसिपेट नहीं करते, ना ही वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में और ना ही पार्लियामेंट प्रेसिडेंट के उसमें केस में, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, प्रेसिडेंट के केस में तो मैंने आपको बता ही दिया, पार्लियामेंट के उसमें वाइस प्रेसिडेंट के केस में कौन कौन से होते हैं वो देख लेते हैं अपन। तो वाइस प्रेसिडेंट के केस में स्टूडेंट दो होते हैं, पहले member of Lok Sabha, member of Lok Sabha and second one is a member of Rajya Sabha, ठीक है। दोनों ही प्रेजेंट होते हैं, that's why option A is correct. Members of state legislative assemblies नहीं होते, वो प्रेसिडेंट के उसमें होते हैं। Members of state legislative council नहीं होते, ठीक है, दोनों ही नहीं होते स्टूडेंट, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, one and two option is the correct statement. Correct ही पूछा है हमसे तो करेक्ट ही बताएंगे हम, ठीक है। पहली और दूसरी statement member of Lok Sabha and member of Rajya Sabha दोनों ही क्या है हमारे पास यहाँ पे, क्या है, वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्टोरल कॉलेज के मेंबर्स हैं, ठीक है, वही उसको इलेक्ट करते हैं। And you know that vice president of जो इंडिया होता है वही स्पीकर होता है, किसका किसका स्पीकर होता है बताना जरा आप मेरे को, बताओ, कमेंट करना स्टूडेंट्स कि स्पीकर जो हमारा राज्यसभा का जो स्पीकर होता है वो कौन होता है, ठीक है। तो ये आप कमेंट बॉक्स में करना, आप कमेंट नहीं करते स्टूडेंट, मैं जो भी आपको आंसर पूछ पुट करती हूँ तो please comment, do comment student, ठीक है। Okay, so let's move further. हाँ जी, फोर्टी नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे। तो देखिए स्टूडेंट्स क्या कहते हैं, India is divided into how many postal index number, ठीक है, postal index number you know that, ठीक है, इतना में वो डिवाइड है, एक फैक्ट है, क्लियर स्टूडेंट, फैक्ट है, है ना, इसमें कोई दो राय नहीं, आपको आता है आता है, नहीं आता तो नहीं आता। आपने कहीं पढ़ लिया ओके है, वेल एंड गुड, नहीं पढ़ा तो फिर आप ये क्वेश्चन अटेम्प्ट मत करना पेपर में। ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं ना स्टूडेंट, उस पर दिमाग ही नहीं लगाना चाहिए। मैं कहती हूँ दिमाग छोड़ो, टाइम ही नहीं वेस्ट करना चाहिए। जहाँ पे आपको पता हो ना कि भाई इसका नहीं आंसर पता, ठीक है, अगर नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो कोई भी आंसर लगा दो जो आपको ठीक सा लगता है, अदरवाइज मैं कहती हूँ उस पर आप टाइम वेस्ट मत ही करो, क्योंकि होता क्या है ना स्टूडेंट, जो क्वेश्चन आपको आता नहीं है अगर उसके बारे में भी अगर आपने सोचा ना वहाँ बैठकर, तो आप अपना टाइम ही किल कर रहे हो। दूसरे क्वेश्चंस में आप टाइम नहीं लगा पाओगे, फिर आपके पास टाइम नहीं बचेगा, राइट। तो बेटर है, इससे बेटर है कि भाई जो क्वेश्चंस पे आपका माइंड लग रहा है, जो क्वेश्चन आपने पढ़े हैं आपको याद नहीं आ रहे, थोड़ा टाइम ले रहा है आपका दिमाग, उसको सोच रहा है, मैं कहती हूँ उधर ज़्यादा टाइम डिवोट करें। फॉर एग्जाम्पल मान लो आपने आ, मैं कल भी क्लास में ये बात बता भी रही थी कि अगर आपका फिफ्टी परसेंट अगर आप क्वेश्चन पे आ जाते हो, मतलब कि आप दो स्टेटमेंट्स अगर एलिमिनेट कर देते हो ना किसी क्वेश्चन के अंदर, तो उस क्वेश्चन को आप पक्का अटेम्प्ट करो, क्योंकि उस क्वेश्चन के सही होने के चांसेस फिफ्टी परसेंट है, राइट। तो कभी भी स्टूडेंट अगर मान लो आपके fifty percent, fifty fifty percent पे मान लो अगर आपके दस क्वेश्चन भी हैं पूरे पेपर में से, ऐसा सपोज कर रही हूँ मैं कि आपको दस क्वेश्चन है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट पे हो, तो आप उनको अटेम्प्ट पक्का कीजिए, क्योंकि फिफ्टी परसेंट चांसेस हैं कि उसमें से पाँच क्वेश्चन तो आप सही कर ले जाओगे हंड्रेड एंड वन परसेंट, ठीक है। पांच क्वेश्चन हो सकते हैं गलत हो जाए, बट पांच क्वेश्चन तो आप सही कर ले जाओगे, फिर भी आप पॉजिटिव साइड ही रहोगे, नेगेटिव मार्किंग होने के बावजूद भी आप पॉजिटिव साइड रहोगे, ठीक है, okay. So that's why students हमेशा क्या करा करो, जब भी आप एलिमिनेट एलिमिनेट कर कर सकते हो अगर किसी ऑप्शन को, आपको पता है कि हंड्रेड एंड वन परसेंट ये तो आंसर बिल्कुल नहीं है, ठीक है, तब वहां पे आप एलिमिनेशन मेथड लगा के उसको आराम से सॉल्व करो, ठीक है, ओके, क्लियर है। तो देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है यहाँ पे, अच्छा इंडेक्स, पोस्टल इंडेक्स की बात हो रही है, तो यहाँ पे C option is correct option. क्या है, eight geographical and one reserved for the army postal service. Eight हमारे ज्योग्राफिकल क्या है, पोस्टल इंडेक्स नंबर है, और एक जो है वो आर्मी पोस्टल सर्विस के लिए क्या किया गया हमने, दो हमने army personnel army postal service के लिए हमने यहाँ पे रिजर्व किए, ठीक है। एक हमने आर्मी पर्सनल के लिए किया है और एट हमारे क्या है, ज्योग्राफिकल है, ठीक है। तो ये 2013 का एक फैक्चुअल क्वेश्चन था, right. Okay okay, let's move further. 41 number question देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे, हाँ जी रीड कीजिए क्वेश्चन, ध्यान से रीड कीजिए क्वेश्चन, ठीक है। पहले वीडियो को पॉज कर लिया करो, क्वेश्चन को पढ़ लो फिर उसको अटेम्प्ट करो। ऐसे अगर आप ऐसे देखते रहोगे ना, सिर्फ वीडियो देखोगे कि हाँ जी वीडियो देखी और फिर आगे निकल लिए, फिर कोई फायदा नहीं इन क्वेश्चंस को करने का, कोई फायदा नहीं है। आप एक बार कर लोगे बस, हाँ ठीक है भाई हो गया, अपने दिल को आप तसल्ली दे लोगे कि हाँ जी हो गया हो गया हो गया, मैंने तो सब कर लिया सब कर लिया, बट नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। उसकी you know कहते हैं ना एग्जाम की बाल से बाल में से खाल निकालने वाली बात हो जाती है, ठीक है। जब आप ऐसा करके पढ़ते हो ना स्टूडेंट, फिर आपकी मेहनत कम ज़ाया होती है मेरे हिसाब से, ठीक है। फिर आप बहुत बहुत थोड़ी चीज़ में से बहुत कुछ निकाल लेते हो, आउटपुट बहुत बढ़ जाता है आपका जब आप उस पर टाइम देते हो अच्छे से। ऐसा नहीं होना चाहिए कि जब मैंने क्वेश्चन डिस्कस किए और फिर आप बस वीडियो देखी और भाग लिए, नहीं, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अपने पास डाउनलोड करके रखो या उनका प्रिंट निकलवा के देखो रखो, उसको बार बार देखो, उसको बार बार देखो, आपको ऐसे बहुत सारे टॉपिक नजर आएंगे स्टूडेंट्स जहां से कंटिन्यू क्वेश्चन आ रहे हैं। और अगर आप वो टॉपिक भी पढ़ के चले गए ना पेपर के अंदर, तब भी आप मतलब you know twenty twenty percent paper पे तो आप श्योर श्योर हो गए कि यार इतना पेपर तो मेरे को आता ही है, डेफिनेटली आता है, ठीक है। क्योंकि कहीं ना कहीं पीवाईक्यू आपको, मैं ये नहीं कह रही आपसे कि हंड्रेड परसेंट आपका पेपर सॉल्व हो जाएगा या एट्टी परसेंट हो जाएगा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। बट हाँ, ट्वेंटी परसेंट पेपर भी आपका आपके हाथ में हो अगर पीवाईक्यू देखकर, है ना, आपको समझ में आ जाए कि यार ये वाले टॉपिक मुझे कभी भी नहीं छोड़ के जाने या मुझे इन्हें बार बार रिवीजन करना है, चाहे मुझे कितना भी टाइम लगे, या अगर मेरे को आता भी ना तो भी मैं इसको रिवाइज करके जाऊंगी पेपर के एंड, बिल्कुल एंड टाइम पे, ठीक है। तब भी स्टूडेंट आप बहुत अच्छे से उसको क्या कर सकते हो, टैकल कर सकते हो उन क्वेश्चंस को, आपको सोचना भी नहीं पड़ेगा, आपको पता होगा किसका क्या आंसर है पहले से, तो टाइम भी बचेगा, कॉन्फिडेंस भी आता है पेपर के अंदर कि हाँ यार इतने सारे क्वेश्चन मेरे बड़े आराम से सॉल्व हो गए, है ना। और सबसे बड़ी बात, आप बहुत अच्छे से पेपर को मैनेज करके चलते हो, फिर आप उन पोर्शन पे ज़्यादा फोकस कर पाते हो जिन पोर्शन में आपको थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, ये बहुत ही you know tricky questions आ गए जहाँ पे जहाँ पे आपको लग रहा है कि भाई यहाँ पे अभी थोड़ा मेरा टाइम यहाँ पे लगने वाला है, ठीक है, तो बड़े आराम से आप पेपर कर ले जाते हो, ठीक है। तो सी स्टूडेंट्स, कहता है नतल रेतिफ एंड फोर्टेजेला, ठीक है, लेजा आर what, ठीक है। तो बिल्कुल क्या है, एक you know factual question है, उस टाइम का करंट का करंट अफेयर का न्यूज़ है, ठीक है। आ, भाई जिसने पढ़ा होगा करंट अफेयर ऑब्वियसली वो इस क्वेश्चन को बड़े आराम से कर ले जाएगा, ठीक है। तो क्या है, name of the host cities of 2014 FIFA award, कहता है FIFA world cup in Brazil जो हुआ था उस टाइम पे 2014 में फीफा कप हुआ होगा, तो उस टाइम के सिटीज के नाम है ये। ओके, क्लियर आपको यहाँ पे, ठीक है। तो एक चीज और भी समझ में आती है यहाँ से कि भाई जो हमारा पीपीएससी है स्टूडेंट, वो क्या करता है, वो करंट अफेयर के अंदर स्पोर्ट्स के अगर क्वेश्चन है, अगर मान लो कोई बहुत बड़ा you know sport event हुआ है, मान लो ओलंपिक्स हुए हैं, कॉमनवेल्थ हुआ है, फीफा अवार्ड हुआ है, तो उस पर फोकस करते हैं। कोई कोई you know football world cup का फुट, फुटबॉल का वर्ल्ड कप हुआ है, क्रिकेट का वर्ल्ड कप हुआ, तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सी टीम जीती, किसको you know run up, कौन सी टीम में कौन, कौन से इंडिविजुअल को you know best player का अवार्ड मिला, ये कहाँ पे हुआ, कौन से स्टेट में हुआ, राइट, कौन सी कंट्री में हुआ, कंट्री में भी किस शहर में हुआ, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको सिर्फ एक ही शहर पड़ा है, प-, पता है, मान लो उसकी काफ़ी सारी सीरीज है, ठीक है, 20 मैच हुए और वो अलग-अलग शहरों में हो रहे हैं, तो आपको थोड़ा आइडिया होना चाहिए कि भाई कहाँ पे कौन से शहर में क्या चीज़ हुई है, ठीक है। ओके, क्लियर है यहाँ पे, ठीक है। तो 42 नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे ध्यान से, हाँ जी पढ़िए क्वेश्चन नंबर 42, रीड करिए, 42 नंबर क्वेश्चन पढ़ो भाई, 42 नंबर क्वेश्चन रीड कीजिए स्टूडेंट फटाफट से। तो देखिए क्या कहते हैं, इन 2002 क्वेश्चन क्या है पहले आप रीड कर लीजिए। National Dairy Development Board had standardised package design of milk. Milk के पैकेट आते हैं ना, ऑलमोस्ट जो सिटीज में रहते हैं उन सबको तो पता ही होगा, है ना, उनको तो ये क्वेश्चन ऐसे फटाफट से कर ले जाएंगे कि भाई ये तो रोज का काम है हमारा, ठीक है। Had standardized package design of milk for consumers to identify the type of milk. The color identity of milk packets is common for all milk cooperatives including Verka of Punjab. In this context, identify incorrect pair. कहता है इनकरेक्ट पेयर बताना है आपको कौन सा है इसमें से, इनकरेक्ट पेयर बताना है आपको कौन सा है, ठीक है। तो अब बताओ कौन सा इनकरेक्ट है, ठीक है। मैं थोड़ा सा इसको ऊपर ले जाती हूँ, अभी क्वेश्चन आपने रीड कर ही लिया होगा, तो हाँ जी कीजिए इसको अटेम्प्ट। इनकरेक्ट पूछा है तो कहता है ब्लू जो है वो डबल टोन्ड मिल्क है, ग्रीन स्टैंडर्ड है, पर्पल स्किम्ड मिल्क है, ऑरेंज फुल क्रीम होता है, येलो जो है वो टोन्ड है। तो कौन सा हमारा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है यहाँ पे, इनकरेक्ट पूछा है स्टूडेंट, इनकरेक्ट, मैं फिर से बोल रही हूँ, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी है इसने, इनकरेक्ट पेयर पूछा है इसमें, हाँ जी, तो कौन सा है बताइए। तो कह रहा है ब्लू डबल टोन्ड मिल्क होता है, ग्रीन स्टैंडर्ड है, पर्पल स्किन कलर स्किम्ड मिल्क होता है, ठीक है। तो 1 एंड 5, जो ब्लू है वो डबल टोन नहीं, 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 ब्लू जो है वो डबल टोन नहीं होता। ऑरेंज फुल क्रीम नहीं, रेड कलर का होता है वो, रेड कलर का होता है आपका कौन सा, फुल क्रीम, ठीक है। ब्लू जो होता है वो स्टैंडर्ड होता है, ठीक है। डबल टोन्ड जो है वो हमारा येलो वाला होता है, डबल टोन्ड मिल्क होता है वो येलो कलर का होता है, ठीक है। ओके ओके, ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे करेक्ट जो हमारी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है that is 1 and 5, blue double tone no, और रेड कलर का होता है फुल क्रीम, सो ये भी हमारा क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आपको फोर्थ स्टेटमेंट मान लो आपको बिल्कुल सही से पता होती ना कि, ओ सॉरी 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 सॉरी, थोड़ी गड़बड़ हो गई, एक मिनट रुको, एक मिनट। क्या कह रहा है यहाँ पे, कहता है ब्लू डबल टोन होता है, ठीक है, फिर येलो इसने टोन्ड बोला, नहीं नहीं नहीं, मैं आपको खुद ही तो बता रही थी, येलो जो है वो डबल टोन होता है, तो 5 statement is the wrong statement. Yellow जो है वो डबल टोन होता है, यहाँ पे डबल टोन होता है, डबल टोन होता है येलो कलर वाला, देखा ना आपने, बड़ा पतला सा दूध होता है, वो डबल टोन होता है। ठीक है, तो 1 एंड 5, ब्लू जो है वो टोन्ड मिल्क होता है। ठीक है, सो 1 एंड 5, ठीक है, 1 एंड 5। ऑरेंज फुल क्रीम, हाँ ऑरेंज या फिर रेड कलर का पैकेट आता है जो फुल क्रीम होता है। ठीक है, तो ये दोनों ही स्टेटमेंट सही है। ठीक है, तो ब्लू और हमारा येलो जो है वो हमारा क्या होता है यहाँ पे इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, 1 एंड 5। ठीक है, 1 एंड 5। ठीक है student, sorry it's my mistake. ठीक है, ओके ओके, ठीक है, तो मूव करें आगे फर्दर। तो क्वेश्चन पढ़िए यहाँ पे स्टूडेंट्स, क्या कहता है, 43 नंबर क्वेश्चन पढ़ो। कहता है which of the following institutes prepare and issues new sugar standards for sugar industry every year. Sugar से रिलेटेड अगर कोई यहाँ पे स्टैंडर्ड फिक्स होते हैं तो उसको कौन बनाता है भाई? सिंपल सा क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। कहता है which of the following institutes prepare and issue new sugar standard. New sugar standard की बात हो रही है यहाँ पे, तो कौन करता है पहले तो आप ये बताओ। ठीक है, तो कौन करता है? The bureau of sugar standard, the bureau of sugar standard. बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, सबको पता होता है। ठीक है, इसमें कोई मुश्किल वाली बात थी नहीं। ठीक है, ओके लेट्स मूव फर्दर। तो 44 नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, ये फैक्ट है, ठीक है, फैक्ट है। ओके, तो पढ़िए फिर क्वेश्चन को, क्या है क्वेश्चन को पढ़ना, क्या कह रहा है? The doctor Sugata Mitra, Sugata Mitra, chief scientist at NIIT, is credit with the discovery of hole in the wall. This famous experiment in innovative learning is formally known as what? Is formally known as what? क्या कहते हैं इसको? तो कहते हैं इसको क्या बोलते हैं? Third statement, minimally invasive education, minimally invasive education. ठीक है, ये उस टाइम की करंट अफेयर की न्यूज है। ठीक है, ओके ओके।
हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 45 रीड कीजिए स्टूडेंट यहाँ पे। हाँ जी, क्या कहते हैं, who among the following wrote the famous poem, है ना, पढ़ते थे ना हम बचपन में इसको, ठीक है, on Rani of Jhansi with the popular line खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, ठीक है, आप सबने भी पढ़ी होगी। तो कहते हैं किसने लिखा भाई ये, ठीक है, बचपन में आप पढ़ते तो आ रहे हो, तो किसने लिखा इसको, तो सब भी पता है, सबको ही पता है क्या, क्या नाम है उनका, सुभद्रा कुमार चौहान, सुभद्रा कुमारी चौहान, ठीक है, सुभद्रा कुमारी चौहान की ये पोएम है खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, ठीक है। तो ये वाली जो है फोर्थ जो हमारी स्टेटमेंट है that is the correct statement, Subhadra Kumari Chauhan, ठीक है, उन्होंने ये पोएम लिखी थी झांसी की रानी, ठीक है। Okay okay, let's move further. तो 46 नंबर क्वेश्चन देखिए, ठीक है, बहुत ही कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है, ठीक है। कहता है in Islam offering prayers 5 times in a day is called what. हम 5 बार नमाज पढ़ते हैं, मुस्लिम जो पर्सन्स होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, सालत, ठीक है, बहुत ही सिंपल है, ठीक है, सालत, यू नो दैट, ठीक है, सालत उसको बोलते हैं, इसका 5 टाइम नमाज पढ़ने को सालत बोलते हैं। तो 47 नंबर क्वेश्चन रीड कीजिए स्टूडेंट, यहाँ पे क्या बोलते हैं, यहाँ पे कहता है consider the following statements regarding the right to fair compensation and transparency in land acquisition. In land acquisition rehabilitation and resettlement act 2013, ये एक्ट उस टाइम पे आया था तो बहुत न्यूज़ में था भाई, ये एक्ट बहुत ही ज़्यादा था, ठीक है। तो क्या कहता है इसमें, थोड़ा सा हम स्टेट इसको ना ऊपर कर लेते हैं यहाँ पे हम, ठीक है। तो राइट स्टेटमेंट पूछी है इसने, consider the following statement regarding to right to fair compensation and transparency in land acquisition rehabilitation act 2013 के बारे में क्वेश्चन है। तो पढ़िए स्टूडेंट, यहाँ पे एक बार क्वेश्चन पढ़ते हैं। कहता है it is mandatory to carry out social impact assessment study in consultation with the panchayat, municipality and municipal corporation. See students, मान लो किसी फार्मर की कोई एग्रीकल्चर लैंड है या कुछ भी है, अगर उसको आपको एक्वायर करना है, अगर गवर्नमेंट को उसको एक्वायर करना है किसी भी पर्पज़ के लिए, ठीक है, मान लो वहाँ पे डैम बनाना है, रिवर निकालनी है, ठीक है, कोई इरिगेशन का प्रोजेक्ट है, कोई केनाल का प्रोजेक्ट है, कुछ भी हो सकता है, तो ऑब्वियसली गवर्नमेंट को लैंड तो चाहिए ना। तो जब भी अगर उसको लैंड चाहिए तो किस तरीके से उसको कंपनसेशन करेंगे, जो हमारा कंपनसेशन का एक्ट है 2013, उसके अंडर कौन कौन से क्लॉज हैं। तो पहला कहता है इट इज मैंडेटरी है कि आपको सोशल इम्पैक्ट असेसमेंट स्टडी करना है।
एक सेकेंड, इसको मैंने लिख लिया, बट यहाँ पे हम इसको करेंगे बाद में, ठीक है। फोर्टी नंबर क्वेश्चन को हम बाद में करेंगे, ठीक है, फिलहाल अभी टाइम हो गया है, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, तो हम ये लेक्चर को यहीं करते हैं ओवर। आई होप कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, नहीं भी आया देन डू कमेंट स्टूडेंट्स, हम दोबारा से उसको रिपीट भी कर सकते हैं, ठीक है। बट बिफोर लीविंग मैं आपको कुछ यहाँ पे uh, कुछ बताना है मुझे आपको। See here student, if you want prepare any subject, any topic, any subject, right, any competitive exam, then go to uh, site of abhipedia, ठीक है। abhipedia एक ऑनलाइन यहाँ पे you know एक ऑनलाइन यहाँ पे माइक्रोवर्स कोर्स है, ठीक है। अभिमन्यु की ही ये एक अलाइट सर्विस है, ठीक है। इसमें देखिए फॉर एग्जांपल आपको एच सी एस के लिए प्रिपेयर करना है, चलो आज हम एच सी एस पे बात करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपको हरियाणा सिविल सर्विसेज भी तैयार करना है पंजाब सर्विस के साथ, तो हरियाणा सिविल सर्विसेज पे आप क्लिक कीजिए and after that move towards microverse. Microverse पे आप क्लिक करो यहाँ पे एंड आफ्टर दैट क्या है, आप टॉपिक वाइज यहाँ पे क्या कर सकते हो या सब्जेक्ट वाइज आप रेडी कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपने हरियाणा सिविल सर्विसेज का ऑलमोस्ट सारा कर लिया, बस आपको कुछ टॉपिक या फिर आपको एक आधा सब्जेक्ट आपका रह गया, या आपको फुल कोर्स परचेज करना है तो फुल भी कर सकते हो। तो अपना नंबर रजिस्टर कीजिए, कॉल कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए। फॉर एग्जाम्पल हरियाणा की आपको स्टेट जीके करनी, तो भाई क्लिक कर लो इस पर, हरियाणा स्टेट से उसके ऊपर twenty seven hundred thirteen rupees के अंदर, only twenty seven hundred thirteen rupees के अंदर आप क्या कर सकते हो स्टूडेंट, पूरा पूरा हरियाणा स्टेट जीके का कोर्स जो है उसको आप क्या कर सकते हो, परचेज कर सकते हो, ठीक है स्टूडेंट्स, ठीक है। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। फॉर एग्जांपल अगर आपको सिर्फ हिस्ट्री करनी है तो आप ओनली टू हंड्रेड थ्री रुपीज़ के अंदर आप सारी की सारी हरियाणा हिस्ट्री को कंप्लीट कर सकते हो। सेम आपकी इकॉनमी है जिसमें आपको छः क्लास लेक्चर मिलेंगे, एक वेब नोट मिलेगा आपको, two hundred fourteen multiple choice questions मिलेंगे, ठीक है। अच्छा, इस तरीके से आप जो है उसको आप प्रिपेयर कर सकते हो। क्लियर है यहाँ पे स्टूडेंट्स? ओके, जैसे आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी करनी है तो ट्वेल्व मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है। ओके, इवन आपको छः मिनट का फ्री ट्रायल भी मिलता है उसमें, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, सो देखा कितना अच्छी चीज़ है ये आपके लिए, ठीक है। आप सब्जेक्ट वाइज, टॉपिक वाइज कैसे भी प्रिपेयर कर सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, ओके स्टूडेंट्स, मैं यहाँ पे लेक्चर कर रही हूँ over. Thank you, thank you so much, have a nice day.